यह पर पूराने टाइम से यह वीव बनता है इसको बोलते है बेगमपुरी यह कुछ कंट्रास्ट में बनता है इसका एक जो पार्ट होता है वो चौड़ा होता और एक पार्ट इसका उत्ना चौड़ा नहीं होता तो आप देख सकते हो मैं आपको बतायाँ था कि मैं आपको आपको आज कॉ आज बेगंपूर 60 के बारे में। यह जो मेंने साधी पहने है तो बेगमपुरी होती है बेगमपुर is a place in Bengal जहां पर यह वीव होता है पताया के wooden planks होता है उनसे यह बनता है इसकी खास पहचान यह है 1 सक़र जो करते हो यह इस तरीके से contrast होते है यसी वाइट में है इसकी सबसे बड़ी पहचानी है कि इसमें एक तरफ border ऐसा होता और एक तरफ बहुत चौड़ा होता है मैं एक वीडियो में दिखाऊंगी आपको खड़े होकर बहुत चौड़ा होता है इसका पैटर्न है और मैं कोशिच करूँगी कि जितनी भी मेपस वीव की साड़ियां है मैं दिल दिल आपको बताऊंगे दिखाऊंगी और सबसे बेस्ट पॉइंट है यह यह जो बेंगॉल के हैंन्गोर्फ एरिंग्स आप इसके साथ मैं यह पैर करूँगी यह क्या शान है हमारे हैंग्लूम हमारा एथनिक जूरी रॉक्स पुरा वर्ल्ड में रूल करती है ना मुझे लगता है ऐसा यह जो पूरा इंडिया वह बहुत अट्राक होती है इंडिया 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 है सच रिच हरिटेज उसको ऐसा ऐसे पुराने ट्रेडिशन्स हैं अभी मैं यह पहन के यह आपको पिखा देजिए कि यह लूप कैसी लगईगी हजए यह ठों यह तो यह जो पूरा इंडिया र्मेटाए जो पेहन अ शुड्र कि मैंस लिभ आ टेंटी यह जय Кर्णा है यह बेंगोल का है यह भी pumps है lazy चारी एक पीन्टिड शू तो अब प्रेट थे मैंने किया पिंक साड़ी के साथ पेर करने के लिए ने पिंक कर दिया दो हिस्सों को तो तो आप राय एंड शो हमारे जो जबरदस्त वीव्स हैं उफ इंडिया साड़ी के प्लीज किप सपोर्टिंग में शो मी सम लव अगर आपको लगता है मेरे वीडियो अच्छे हैं तो उनको शेर भी करना शेरिंग इस केरिंग लव यॉल यह रिंग भी हांड मेड ऐसी क्लोग की